नए व्यक्ति का, फिर चाहे वो दफ्तर में हो या फिर स्कूल कॉलेज में हो, मखौल उड़ाया जाता है, रैगिंग की जाती है। अगर आप भी एक नए ट्रेडर हैं और बाजार में हो रही है आपकी रैगिंग, तो आपको करना यह है कि आज के वीडियो को अंत तक देखिए। एक कंप्लीट सॉलिड सिस्टम नए Traders के लिए आज के वीडियो में मैं लेकर के आया हूं। आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है, केवल आज जो चीज मैं आपको बताने वाला हूं इसको पूरी तरह से Follow कीजिए और फिर देखिए परिणाम। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, जय श्री राम। देखिए, मैंने अक्सर नए Traders को बगले झांकते देखा है, कभी एक सिस्टम तो कभी बिना सिस्टम, कभी यूं ही तुक्केबाजी तो कभी किसी के कहने पर कुछ भी ले बैठना। यह आमतौर पर नए Traders का मिजाज होता है, उनके काम करने का तरीका होता है, जिसमें आमतौर पर नुकसान के अलावा कुछ और हाथ नहीं लगता। तो आज मैं नए Traders को विशेष रूप से और सभी Traders को एक ऐसा सिस्टम देने वाला हूं जिसको कायदे से तो एक प्रोप्राइटरी ट्रेडिंग मॉडल कहा जाना चाहिए। सिंपल आइडिया है जिसका इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति अपनी ट्रेडिंग में कर सकता है। अच्छी बात यह है कि सिस्टम को आप चाहे जिस टाइम फ्रेम पर इस्तेमाल करें। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो आपके लिए भी उपयोगी है, अगर आप पोजिशनल स्विंग ट्रेडर हैं तो आपके लिए भी गजब का काम करेगा, और अगर आप लंबी अवधि के निवेशक हैं तो भी मंथली और Weekly Charts पर इसका इस्तेमाल करके शानदार परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए, सिस्टम मैं आपको विस्तार से समझाऊंगा कैसे ट्रेड करना है, इसकी पूरी प्रणाली आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले एक बात और अपने जहन में बसा लीजिए कि नए Traders को विशेष रूप से हमेशा प्रयास करना चाहिए कि उनका नॉलेज बढ़ता रहे, और नॉलेज बढ़ाने के लिए आपको किताबें पढ़नी चाहिए, और किताबें न पढ़ पा रहे हो तो ऑडियो बुक्स सुननी चाहिए। जी हां, आप नए युग के नए Traders हैं, नए लोग हैं, जरूरी है कि आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, ऑडियो बुक्स की शक्ल में किताबों को सुनिए। और ऑडियो बुक सुनना चाहते हैं तो उसका एक बहुत ही जबरदस्त जरिया है KUKUFM, जिसकी चर्चा कई बार हम लोग इस चैनल पर कर चुके हैं। तो KUKUFM एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर अनेकों ढेरों बुक समरीज और ऑडियो बुक्स हैं जिनको आप सुन सकते हैं और बाजार के बारे में अपने ज्ञान को बढ़ा सकते हैं। और हाल ही में KUKUFM पर एक जबरदस्त बुक समरी लॉन्च हुई है जिस पर मेरी निगाह गई, और यह है the autobiography of a stock. जी हाँ, बहुत ही रोचक बुक समरी है और इस ऑडियो बुक में चर्चा हुई है इन्वेस्टमेंट के एक बहुत ही आसान लेकिन बहुत कारगर मेथड की। जरूर इसको सुनिएगा KUKUFM पर। और KUKUFM की ओर से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पेशकश आप सभी के लिए है, उसकी पूरी जानकारी डिस्क्रिप्शन में है, तो जरूर चेक कीजिए। और हाँ, अब देखिए समझते हैं कि किस तरह से नए ट्रेडर को बाजार में प्रोफेशनली ट्रेड करना चाहिए, किस सिस्टम को Follow करना चाहिए। तो देखिए, सिस्टम बहुत ही सिंपल है। आपको सबसे पहले सही शेयर का चुनाव करना है। मैं पाता हूं कि नए Traders छोटे शेयर्स में उलझे रहते हैं। याद रखिए, निफ्टी 200 यह है आपकी सूची, इसके बाहर के शेयर्स में काम करने से आपको बचना है। अगर आप बाजार में नए हैं, अभी आपके पांव कच्चे हैं, तो कोशिश कीजिए कि निफ्टी 200 के बाहर न जाएं। अब ये निफ्टी 200 क्या बला है, गूगल कीजिए, एक सूची नजर आएगी। ये निफ्टी के वो 200 सबसे अग्रणी चार्ट्स हैं, सबसे अग्रणी शेयर्स हैं जिस पर आपको फोकस रखना है। तो सबसे पहला काम, सबसे इंपॉर्टेंट रूल आपके लिए है कि निफ्टी 200 के बाहर के शेयर्स में काम नहीं करना है। दूसरा, डेली चार्ट, Weekly Chart, एक चार्ट चुनिए जिस पर आप नियमित ट्रेडिंग करेंगे। तो अपने समय के हिसाब से एक चार्ट का चुनाव आपको करना है। एक बार चार्ट तय हो गया, सूची तय हो गई, अब चुनना है सूची में से सही शेयर, और इसके लिए देखना है मोमेंटम, यानी कि रफ्तार कहां है। तो देखिए, जिस तरह गाड़ी की रफ्तार जांचने के लिए स्पीडोमीटर होता है, बिल्कुल वैसे ही शेयर में मोमेंटम है कि नहीं, रफ्तार है कि नहीं, ये जांचने के लिए आरएसआई का इस्तेमाल आपको करना है। तो अपने चार्ट पर आरएसआई डालिए, किसी भी Charting सॉफ्टवेयर पर जाइए, फ्री website पर जाइए और Indicator की सूची में से चुन लीजिए आरएसआई। आरएसआई डालते समय एक बात का ख्याल रखिएगा, जब आप आरएसआई डालेंगे तो 70 और 30 की ओवरबॉट और ओवरसोल्ड की रेखाएं नजर आएंगी। ये हमारे किसी काम की नहीं है, हमें केवल एक ही रेखा चाहिए और ये रेखा होनी चाहिए 50 पर। जी हां, अगर आरएसआई 50 के ऊपर है तो मान लीजिए बुलिश मोमेंटम है, और अगर आरएसआई 50 से नीचे है तो मान के चलिए कि बेरिश मोमेंटम है। तो लीजिए, इतने से प्रयोग से आपकी इतनी बड़ी समस्या का हो गया समाधान। और अब सवाल ये कि कैसे, कहां, कब खरीदें और कहां रखें स्टॉप लॉस। और इसके लिए देखिए एक युक्ति लगानी होगी।
आपको पिछले पाँच कैंडल्स यानी कि पिछले पाँच दिनों के हाइस को चार्ट पर अंकित करना होगा। अगर आप डेली चार्ट देख रहे हैं तो गए पाँच दिनों के हाइस को मार्क करें और गए पाँच दिनों के लोस को भी चार्ट पर अंकित करें। एक दिन बीत जाने पर नया हाई बनेगा और नया पाँच दिन का लो होगा। इस लेवल को मार्क करते चलिए और ये जो बैंड है इसके जरिए बाय और सेल के संकेत आएँगे। जहाँ पर भी हाई की रेखा सपाट होती हुई चार्ट पर नजर आए और उसके ऊपर ब्रेकआउट हो, बस वहीं समझ लीजिए बाय करना है। और गए पाँच दिनों के लो के स्तर पर आपको स्टॉप लॉस रख देना है। उस लेवल से नीचे बंदी आती है, निकल जाइए। गए पाँच दिनों का हाई जैसे ही क्लोजिंग बेसिस पर टूटता है चार्ट पर खरीदारी का मौका आता है। जब तक पाँच दिनों के लोस के नीचे प्राइस नहीं जाता होल्ड करना है। याद रखिए, खरीदते समय यह जांचना आवश्यक है कि क्या आरएसआई 50 से ऊपर है या नहीं। देखिए, बेहद सिंपल, बहुत ही सहज सिस्टम है जिसका इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति कर सकता है। तो देखिए, अब समझते हैं एक एग्जाम्पल के जरिए कि सिस्टम असल में काम कैसे करता है, हाई और लो के लेवल्स कैसे चार्ट पर मार्क करने हैं, आरएसआई को किस तरह देखना है, कौन से मौके पर खरीदना है और स्टॉप लॉस कैसे रखा जाएगा। तो आइए एक एग्जांपल से इसको समझते हैं। हाल ही का चार्ट है BDL का, डेली चार्ट है। देखते हैं किस तरह से खरीदारी के जबरदस्त मौके इस चार्ट पर दिखाई दे रहे हैं। तो आइए इस सिस्टम को डिटेल में समझते हैं, चार्ट्स के जरिए यानी कि बिल्कुल जीवंत उदाहरणों के जरिए समझते हैं कि किस तरह से इस सिस्टम को कोई भी इंप्लीमेंट कर सकता है। और जैसा मैंने कहा कि विशेष रूप से नए Traders के लिए है, तो लाजमी सी बात है कि बेहद आसान और सिंपल सिस्टम होना चाहिए। आपके सामने चार्ट है BDL का, जिसका एग्जांपल मैं सबसे पहले लूँगा। डेली चार्ट है, लेकिन याद रखिए इस सिस्टम का इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम पर बखूबी कर सकते हैं। तो अगर आप 15 मिनट का चार्ट ट्रेड करना चाहते हैं तो भी, और वीकली मंथली चार्ट ट्रेड करना चाहते हैं तो भी बिल्कुल इसी तरह ट्रेड कर सकते हैं। आपके सामने चार्ट है BDL का, और अब डालेंगे इस पर सबसे पहले आरएसआई, जिसके जरिए मोमेंटम का अंदाजा होगा। पॉजिटिव मोमेंटम होगा तो खरीदारी के बारे में सोचेंगे, नेगेटिव मोमेंटम होगा तो बिकवाली के बारे में सोचेंगे, और खरीदारी के बारे में सोचने के लिए आरएसआई का 50 से ऊपर होना जरूरी है। तो आइए सबसे पहले आरएसआई Indicator का इस्तेमाल करते हैं। देखिए, अमूमन जब आप आरएसआई स्क्रीन पर डालते हैं तो आपने पाया होगा कि 70 और 30 की रेखाएँ डली रहती हैं, जिनको ओवरबॉट और ओवरसोल्ड लाइंस कहते हैं। हमें वो रेखाएँ नहीं चाहिए, हमें केवल एक रेखा चाहिए 50 पर। आरएसआई 50 से ऊपर हुआ तो यानी कि बाय जोन में आपका शेयर है, 50 से नीचे आरएसआई हुआ तो सेल जोन में आपका Stock है। आइए इसको चार्ट पर देखते हैं। तो लीजिए आपके सामने आ गया आरएसआई और आरएसआई पर मैंने डाली हुई है 50 की बेसलाइन, 50 के ऊपर आरएसआई है, इसका मतलब यह है बाय जोन। और जैसा आप इस चार्ट पर देख पा रहे हैं कि लगभग 9 मार्च 2022 से लेकर के मई 5 2022 तक BDL में चल रहा था बाय जोन, क्योंकि 50 के ऊपर लगातार आरएसआई टिका हुआ था। तो इस दौर में केवल खरीदारी के बारे में सोचना है और जब 50 से नीचे आरएसआई चल रहा हो तो उस दौर में आपको बेचने के बारे में, शॉर्ट करने के बारे में सोचना है। तो इससे मोमेंटम का जो हमारा सवाल है उसका समाधान हो जाता है, आपको स्पष्ट मोमेंटम का अंदाजा हो जाता है बिना किसी डाउट के। अब देखिए करनी है टाइमिंग, और टाइमिंग करने के लिए जिस टूल का इस्तेमाल हम करेंगे उसका नाम है हाई लो बैंड। यानी कि देखिए आपको करना यह है कि गए 5 बार्स का हाई और गए 5 बार्स का लो चार्ट पर मार्क कर देना है। अगर ये काम कोई Indicator न कर रहा हो तो खुद से भी रेखाएं डालकर ये काम आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। यानी कि जहां पर भी आप अभी हैं, पिछले 5 बार्स का जो हाई है उसको एक लकीर से मार्क कर दें, उनमें जो हाई बन रहा है उसको एक लाइन से मार्क कर दें, और अगर Indicator का इस्तेमाल करेंगे तो वो कुछ इस तरह से नजर आएगा। तो लीजिए टाइमिंग के लिए जिस Indicator का इस्तेमाल करना है ये भी अब आपकी स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है। ये जो ग्रीन लाइन आप देख रहे हैं ये गए 5 दिनों के हाइज का की रेखा है, यानी कि गए 5 दिनों का जो हाईएस्ट पॉइंट है उसको एक रेखा से मार्क किया गया है। और नीचे ये जो रेड लाइन है ये पिछले 5 बार्स का लो है, यानी कि पिछले 5 बार्स का हाई, और सिंपली पिछले 5 बार के लोस को चार्ट पर मार्क कर देना है, खुद ब खुद हो जाएगा अगर आप किसी सॉफ्टवेयर या किसी वेबसाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं। और ऐसा आप नहीं कर रहे हैं तो आप खुद से भी गए 5 दिनों के हाइज और लोस को चार्ट पर अंकित कर सकते हैं और आप भी बिल्कुल यही रेखाएं पाएंगे जो यहां पर आपको नजर आ रही है। अब देखिए हमारा काम बन गया, क्योंकि जो हमें चाहिए था वो हमें सामने नजर आ रहा है। ये चार्ट BDL का है जैसा मैंने आपको पहले बताया, और यहां पर मार्च से लेकर मई के दौरान चल रहा था बाय जोन। अब बाय करना कैसे है? बाय तब करना है जब आरएसआई 50 से ऊपर हो, यानी कि Stock बाय जोन में हो, और यहां पर हाई 5 दिनों की हाई की रेखा सपाट हो जाए और उस स्तर के ऊपर क्लोज आता हुआ दिखे। मैं दोहरा रहा हूं अपने आप को, सबसे पहले 50 से ऊपर आरएसआई, सपाट रेखा हाई की, यानी कि हाई की जो रेखा है वो सपाट होनी चाहिए, ग्रीन वाली लाइन हाईस पिछले 5 दिनों के हाईस की रेखा सपाट यानी कि फ्लैट होनी चाहिए, और उस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट यानी कि प्राइस उस लेवल को तोड़कर उसके ऊपर क्लोज दे तो वहां बाय करना है। बाय करते समय स्टॉप लॉस रेड लाइन पर यानी कि गए 5 दिनों के लोस पर रखना है। जैसे जैसे प्राइस आपके हक में जाएगा लोस भी चेंज होते रहेंगे और ये रेखा भी आपके प्राइस के साथ साथ ऊपर आ जाएगी।
जैसे ही रेड लाइन के नीचे पहली दफा क्लोज आता हुआ नजर आए, बस समझ लीजिए यहां निकलना है। तो देखिए इस सिस्टम की सबसे बड़ी ताकत क्या है कि एक तो आप हमेशा मोमेंटम को ध्यान में रखकर बाय कर रहे हैं, दूसरा आपको यह पता है कि आपके Stock में ब्रेकआउट आ रहा है, पांच दिनों का हाई कट रहा है, वहां पर आप बाय कर रहे हैं। स्टॉप लॉस कहां रखना है ये भी आपने पहले तय किया हुआ है। तो पूरा कंप्लीट संपूर्ण सिस्टम है जिस पर कोई भी नया खिलाड़ी बड़ी आसानी से ट्रेड कर सकता है। भाई इसका एक रियल लाइफ ट्रेड आपको दिखाता हूं। ये चार्ट BDL का है और इसको गौर से देखिएगा, यहां पर मौका था। वजह यह थी कि आपने देखा कि ये जो हाइस की रेखा है, ग्रीन वाली लाइन यहां फ्लैट हुई, इसके ऊपर ब्रेकआउट यहां पर आया और यहां आपने बाय किया। नीचे देखिए आरएसआई 50 से ऊपर है, यानी कि बाय जोन में है, और हमने यहां स्टॉप लॉस रखा होगा, यानी कि रेड लाइन के आसपास स्टॉप लॉस रखा। प्राइस हक में गई हमारे और काफी तेजी से ऊपर भाग गई। यहां पर आप एक पहले से अपना तय स्टॉप टारगेट भी रख सकते हैं। मान लीजिए आपने खरीदारी की 580 के आसपास और देखते देखते शेयर 680 हो गया, आपसे प्रॉफिट, अ, देखा नहीं जा रहा, बर्दाश्त नहीं हो रहा, तो एग्जिट भी कर सकते हैं। अन्यथा आप चाहें तो रेड लाइन के साथ साथ अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं और जैसे ही पहली बार रेड लाइन के नीचे क्लोज आता हुआ दिखा, जो कि इस कैंडल पर नजर आ रहा है, तो यहां 28 अगस्त को आपको एग्जिट करना है। उस समय भाव कोई 760 रुपए तक चला गया था। तो ये इस तरह के जबरदस्त ट्रेड आपको इस सिस्टम के मार्फत मिलते हैं। तो ये वो सिस्टम है जिसका इस्तेमाल कोई भी नया ट्रेडर बड़ी आसानी से कर सकता है। तो देखा आपने कि कितना सिंपल है। आरएसआई हो 50 से ऊपर, यानी कि Stock हो बाय जोन में, हाई के ऊपर पहला क्लोज आता है, पांच दिनों के हाई की सपाट रेखा टूट जाती है तो बाय करना है। स्टॉप लॉस नीचे वाली रेड लाइन पर, यानी कि पांच दिनों के लोस पर रखना है, जब तक उसके नीचे क्लोज ना आए होल्ड करें। ये काम आप कर लें, जबरदस्त रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। आइए एक नमूना और देखते हैं। तो लीजिए एक एग्जांपल और आपके सामने चार्ट है Indian Hotels का और ये साल है 2021 का। 2021 में हमने देखा Indian Hotels के चार्ट पर आरएसआई 50 के नीचे चल रहा था, फिर अचानक से आरएसआई 50 के ऊपर गया और ये जो फ्लैट लाइन थी हाई की, इसके ऊपर भी ब्रेकआउट आता हुआ दिखा। तो दोनों काम एक साथ होते हुए नजर आए। ये है ब्रेकआउट का लेवल, आपको स्टॉप लॉस रखना है रेड लाइन पर और उसके बाद देखिए जबरदस्त तेजी आपको इस चार्ट पर आती हुई दिखी। याद रखिएगा स्टॉप लॉस रेड लाइन के नीचे रखना है आपको और जब तक रेड लाइन के लेवल के नीचे आपको प्राइस जाता हुआ न नजर आए तब तक होल्ड करना है। क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस रखना है। और यहां आपने देखा कि इसके बाद बड़ी जबरदस्त तेजी Indian Hotels में देखने को मिली इसी सिस्टम के मार्फत। तो इस तरह के अनेकों ट्रेड्स आपको इस सिस्टम के नजर आएंगे, थोड़ा खोजना पड़ेगा। आरएसआई डालिएगा और हाई लो के लेवल्स को चार्ट पर अंकित कीजिएगा। तो देखा आपने कि कितना सिंपल और कितना इफेक्टिव है ये सिस्टम। इसकी कीजिए जमकर बैक टेस्टिंग और मेरा दावा है आप इसके परिणाम देखकर चौंक जाएंगे। देखिए इस तरह के सिंपल सिस्टम से शुरुआत करनी चाहिए। नए Traders के लिए बहुत जरूरी होता है कि शुरुआत में सफलता मिले।
शुरुआत में सफलता मिलती है तो मनोबल बढ़ता है। नए Traders का मनोबल बिल्कुल मिट्टी के घड़े जैसा कच्चा होता है। हल्की सी ठेस लगी नहीं कि बस सारा कॉन्फिडेंस धुल जाता है। आप इस सिस्टम का इस्तेमाल हाल के बाजार के चार्ट्स पर कीजिएगा, आप देखेंगे कि इस गिरावट में बहुत पहले ही एग्जिट के स्पष्ट संकेत आ गए। आरएसआई 50 से नीचे चला गया और उसके बाद किसी भी चार्ट पर बाय का संकेत नहीं आया। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि ये सिस्टम केवल तेजी में काम करते हैं या केवल अच्छे बाजार में ही काम करते हैं, गिरते बाजार में ये सिस्टम काम नहीं देते, तो एक बार हाल के दिनों के चार्ट्स पर इस सिस्टम को आजमा कर जरूर देखिएगा और आपकी गलतफहमी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो अगर आप एक नए ट्रेडर हैं, बिगिनर हैं, तो आपके लिए है मेरी छोटी सी सौगात। जरूर इस सिस्टम का इस्तेमाल कीजिए, शुरुआत में ही मुनाफा देखिए, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़े, आत्मविश्वास बढ़े, बाजार पर और अपने आप पर आपका यकीन बढ़े। तो देखिए, मेरी एक छोटी सी कोशिश है और मैं उम्मीद करता हूं आपको हमेशा की तरह पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो तुरंत प्रभाव से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपना ख्याल जरूर रखिएगा। सिस्टम की बैक टेस्टिंग कीजिएगा, जमकर समझिएगा इसको और फिर ही इस्तेमाल के बारे में सोचिएगा। और हाँ, हाल के बाजारों पर जरूर इसको आजमा कर देखिएगा, किस तरह के परिणाम आपको देखने को मिल रहे हैं ये मुझे बताइएगा। आप पाएंगे कि आरएसआई 50 के नीचे गया और उसके बाद किसी भी चार्ट पर खरीदारी का मौका नहीं आया। बड़ी गिरावट से आप बिल्कुल साफ बच गए। धन्यवाद आप सबका। और हाँ, जाने से पहले KUKUFM की जो जानकारी मैंने आपको दी थी जरूर उसको चेक कीजिएगा, सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत।